Ranchi में सुबह से ही स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का असर दिख रहा है। लोगों में कोरोना का खौफ है। वहीं सरकार के निर्देश का भी पालन हो रहा है। सड़कें सुनसान हैं। Ranchi शहर का जायजा लिया सहयोगी अंकुर ने।
हो गया है और अभी कई डीएसपी जो हैं ये अल्बर्ट एक्का चौक पहुंचे।
Jharkhand में आज से आंशिक लॉकडाउन यानी कि स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह की शुरुआत हुई है और आज से एक हफ्ते तक जो है ये स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह जो है वो लागू कर दिया गया है। ऐसे में अगर राजधानी Ranchi की बात करें तो सुबह से ही राजधानी Ranchi में छुटपुट लोग जो है वो निकल रहे हैं। हम इस वक्त लालपुर चौक में हैं और ये नज़ारा आप लालपुर चौक का देख सकते हैं। यहाँ पर सुबह के वक्त काफ़ी मजदूर जो है वो यहाँ पर आते थे, लेकिन अभी भी लालपुर चौक में मजदूर जो हैं उनकी कमी देखने को मिल रही है। वहीं अगर पूरे राजधानी Ranchi की बात करें तो हम आपको तस्वीरों के माध्यम से पूरे राजधानी Ranchi की स्थिति दिखाएंगे और ये दिखाएंगे कि क्या राजधानी Ranchi में ये मिनी लॉकडाउन जो है उसका क्या असर पड़ रहा है, कहाँ पुलिस प्रशासन की तैयारी है, क्या कुछ है, ये हम आपको अभी तस्वीरों के माध्यम से हम आपको पूरे राजधानी Ranchi की सैर कराएंगे और दिखाएंगे कि ये मिनी लॉकडाउन में पूरे राजधानी Ranchi में क्या चहल पहल चल रही है। इस वक्त हम Ranchi के सर्कुलर रोड में हैं और आप देख सकते हैं सुबह का वक्त है, चहल पहल जो है वो काफ़ी कम है, लेकिन तमाम दुकानें जो हैं वो सर्कुलर रोड की बंद हैं और कहीं ना कहीं स्वास्थ्यकर्मी काम कर रहे हैं। नगर निगम की टीम जो है वो यहाँ पर काम करते दिख रहे हैं। आप देख सकते हैं स्वास्थ्यकर्मी जो सफाई कर्मी हैं, स्वास्थ्यकर्मी हैं, वो आपको रोड में देखने को मिलेंगे और नगर निगम की टीम भी आपको यहाँ पर दिख जाएगी। तो बात करें तो आज से शुरुआत है और क्या कुछ रहेगा, लोग इसे किस तरीके से ले रहे हैं, इस आंशिक लॉकडाउन को क्या जो है समझ कर लेंगे, ये आज पूरे दिन भर की गतिविधि में देखने को मिलेगा। फिलहाल सर्कुलर रोड में हम हैं और यहाँ पर चहल पहल थोड़ी मोड़ी नज़र ज़रूर आ रही है, लेकिन आज दिन भर का समय है, ऐसे में कई दुकानें भी खुली रहेंगी तो लोग जो वो निकलेंगे, अनावश्यक ना निकलेंगे, ये News11 Bharat अपील भी करता है। साथ ही साथ मुख्यमंत्री ने भी अपील किया है, यहाँ के उपायुक्त ने भी अपील किया है। होटल है वो खोल दिए गए हैं, लेकिन होटल्स में बैठने की व्यवस्था नहीं है, सिर्फ पार्सल ले जाने की व्यवस्था है। तो ऐसे में होटल्स जो है लोग तो आएंगे ज़रूर, लेकिन होटल में बैठने की व्यवस्था नहीं है। और ये हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं तस्वीरों के माध्यम से कि किस तरीके से यहाँ पर जो है दुकानें बंद हैं और आज दिन भर जो है क्या पुलिस प्रशासन की चहल पहल रहेगी वो देखने को मिलेगा। कल एसएसपी के नेतृत्व में एक बैठक हुई थी पुलिस अधिकारियों के बीच में एक बैठक हुई थी, तो उसमें साफ निर्देश जो है एसएसपी ने दिया था कि काफ़ी सख्ती बरतनी है। वहीं लोग जो हैं क्या कुछ सोच करके आज दिन भर निकलेंगे, ये भी देखने वाली बात होगी। फिलहाल आपको हम तस्वीरों के माध्यम से Ranchi की स्थिति दिखा रहे हैं कि सुबह का वक्त है और सुबह छः बजे से आंशिक लॉकडाउन लागू हो गया था। ऐसे में क्या कुछ व्यवस्था, क्या कुछ नज़ारा, ये हम आपको दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं बाजार में सन्नाटा है। ये जेल चौक है, आप देख सकते हैं जेल चौक का नज़ारा। यहाँ काफ़ी भीड़ इस समय देखने को मिलती थी, लेकिन अभी ये जेल चौक पूरा जो है सन्नाटा पसरा हुआ है। इस वक्त आ गए हैं कचहरी चौक में। ये कचहरी चौक का नज़ारा है, आप देख सकते हैं कचहरी चौक भी वीरान पड़ी हुई है। यहाँ <clears throat> मंदिरों में काफ़ी भीड़ देखने को मिलती थी, लेकिन चूंकि मंदिर का पट ज़रूर खुला है, लेकिन दर्शन करने पर रोक है, इसीलिए मंदिरें ज़रूर खुली हैं, लेकिन लोग मंदिर में दर्शन करने नहीं पहुंच रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, हम इस वक्त आ गए हैं अब कोर्ट की ओर जाने वाले रास्ते में। यहाँ पर Ranchi नगर निगम, डीसी ऑफिस समेत कई कार्यालय भी हैं। तो हम बात करें आज से आंशिक लॉकडाउन की, तो आज से आंशिक लॉकडाउन की शुरुआत जो है वो हो गई है। कोई ये वेंडर मार्केट दिखा रहे हैं। वेंडर मार्केट के दुकानदारों ने आपसी सहमति से लॉकडाउन लगाया था। 19 अप्रैल को ही वेंडर मार्केट जो है वो बंद हो गया था। दुकानदारों ने आपसी सहमति से दुकानें जो हैं अपनी वेंडर्स मार्केट की बंद कर गई थी। इस वक्त हम आ गए हैं अल्बर्ट एक्का की ओर और, यहाँ का जो नज़ारा है, यहाँ पर थोड़ी चहल पहल ज़रूर देखने को मिल रही है, गाड़ियाँ ज़रूर चल रही हैं, लेकिन जिस तरीके से आज दिन भर जो लॉकडाउन रहेगा वो हम आपको पूरे दिन भर की गतिविधि जो है वो दिखाएंगे। बढ़ते हैं सर्जना चौक की तरफ। यहाँ आप देख सकते हैं ट्रैफिक डीएसपी मौजूद हैं, वो ट्रैफिक पुलिस से तमाम चीज़ें जो हैं पूछताछ कर रहे हैं। और ये हम आ गए हैं सर्जना चौक की ओर और, यहाँ पर भी दवा दुकान छोड़कर, आवश्यक चीज़ों को छोड़कर तमाम दुकानें बंद हैं। राजधानी Ranchi में मिनी लॉकडाउन का क्या असर है वो हम आपको तस्वीरों के माध्यम से सिर्फ News11 Bharat में दिखाएंगे। बने रहिए हमारे साथ। Jharkhand में आज।